हेलो दोस्तों आपका मारे यूटू चैनल में स्वागत है हम आपको पहले भी कई वीडियो दे चुके हैं लेकिन इस बार हम नहीं दमागेदर वीडियो लेके आये हैं यानि की सी प्रोग्रामिंग के अंदर एक चैप्टर होता है एरे आज हम उसके उपर बात करेंगे ये पॉलो टेक्निक के अंदर 208 किताब लगती है यानि की हम एक ऐसे सब्जेक्ट पर बात करना जा रहे हैं जिसे मलब हर कोई बच्चा उसे देखते ही मलब भागने की कोश बेस मजबूत होगा अगर हमारा बेस मजबूत होगा तो हम नीम कितनी भी मजबूत अच्छी हो तो मिल्डिंग भी अच्छी खड़ी होती है तो आज हम सी प्रोग्रामिंग के बारे बात करेंगे तो array एक primitive थता linear data structure है जो एक समाण data item का group होता है थार्थ ये सिर्फ एक ही types की data को ही store करेगा या फिर सिर्फ floating point को ही store करेगा array data एक strategic data structure है थार्थ compile time में ही memory को allocate कर सकते है और इसे run time में change नहीं कर सकते ये कह रहा है कि array दिमिन data परकार का चरों का क्या एक समू है ठीक है और इसमें data store करने के लिए एक चरड़ कंपाइल time में memory को अलिविट कर सकते हैं मलब जब हम compile करते हैं data को स्टोर कर सकते हैं उसमें time change नहीं कर सकते हैं अब हम बात करते हैं array live example से हम समझेंगे यह हम assume किजिए है कि आप एक program create कर रहे हैं जो कि किसी क्रोल्स के student के name computer में store करना है और उन student की संख्या 500 है तो आप इन 500 student के name किस तरह से store करेंगे आपके मन में ख्याल आ रहा होगा कि पांस variables create करके तो आइसा करने से program बहुत ज़्यादा complex हो जाएगा और method से time भी बहुत ज़्यादा लगेगा और program में बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और computer memory space भी बेस्टेज होगा इस परकार की program को solve करने के लिए seed language हमें array provide करता है जिसे help से हम इस परकार की problem को solve कर बाते हैं तो दोस्तों अब हमने देखा कि array हम किस परकार यूज़ करते हैं और क्या होता है array और हमें क्यों आप सकता होती है तो इस जो मेरे data type किया था computer के अंदर इससे हमारा ये problem solve हो जाती है अब हम बात करते है type of array मलब array कितने परकार के होते हैं दोस्तों single dimension array और multi dimension array और two dimension array और तीन परकार के होते हैं ठीक है अब हम चलते हैं आगे अब single dimension array की बात करें तो वह array जिसमें only one subscribe होता है उसे one dimension array कहते हैं इसका user linear रूप में data को store करने के लिए किया आता है one dimension array को one day array भी कहते हैं तो इसके अंदर जो one day one day array है और की one dimension array की बात करें तो array लिमेंट उपर दिखा रखे हैं इसने arrow लगा कर और मलब इसका जो one dimension array के मतलब होता है जो इसका जो row है वो एक की होता है row और column की बात करें तो इसमें one dimension array है अब two dimension की array की बात करें तो वह array जिसमें two subscribe होता है उसे two dimension array कहते हैं Two-dimensional area को 2-D array भी कहते है 2-D array भी कहते है मरलब जो इसके यगे रो है ना इसके याप देख रहे है First index देख रहे है 0 और 1 और यह रो है यह 2-D है और जो और इसमें कितने है 4 है तो 4 इसमें 0, 1, 2, 3, 4 यह क्या है Second index यहन्की 2-D array चीड है अब ये कॉलम इसने दे रखे हैं एक दो तीन चार एक दो तीन चार ये चार क्या है इसके कॉलम है और ये क्या है टूडी एरे है रो डो टूडी एरे है अब मल्टी डाइमंसन एरे की बात करें तो वैरे जिसमें टू से ज़्यादा अमले तो से ज़्यादा सब्सक्रीप्ट तो दो जाता क्या हो सबस्क्रिब्ट होता हम कियते हैं मल्ली डाइमेंजन एरे को 2 ठीडी एरे को तो 3D एरे भी कहते हैं होगे 24 होगे तो बारा दूना 24 यह होगा मल्टिडामेंड्स ने रहे अब इसकी हम बात करें बैसिक प्रोग्राम में ने रहे इनकी इंट में और इंटिचर के हम मान दे रखे हैं एरे के अपर और पर जब हम प्रिंट कराते हैं तो एरे लिटन और जब प्रिंट होगा तो एरे एक दो तीन लिटन जीरो आगया आउट पищ कितना आगा पांदस दो चय है दो अज हमने आज हमने य्ले में गाना य्डे क्या होता है और यो के बारे में हमने बहुत कुछ देखा कि artwork कैसे काम करता है इसका प्रोग्रम भी हमने देखा प्रोग्रम की भी देखे अगर वीडियो हमारी अच्छी लगी हो दोस्तों इसे लाइक, सेर, कमेंट करना ना भूलें थैंक्यू रगन्याबाद झाल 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 झा